लेकिन आज भी कई लोग ऐसे हैं जिनके अपास गाड़ी नहीं है तो वो बॉक करते हुई यह आते लेकिन हाँ वो जंगल की तरफ नहीं अब वो रोड से आते हैं हमारे गाउं का नाम जिसा को दिखाया से लास्ट लॉग में भी यह है मलसोना जो हमारा है हेलो गाइज आप लोग अस्वागत हैं मेरे चाहन पर आज मैं आपको दिखा रहा हूँ यह कौन सा जानवर है वो मुझे पता नहीं बटाज मुझे पहली बार यह जानवर दिखें और एक उस पेड से आ रहा है नीचे यह कौन सा जानवर है मुझे बताईए कमेंट करके अभी मैं फिलाल उत्राखंड पर हूँ यहां की वादियां वह अलगी पहले लोग बोलते थे कि उत्राखंड कौन जाएगा उत्राखंड कौन जाएगा आज हर कोई उत्राखंड पर ही बसा हुआ है और यहीं पर हमारा एक छोटा सा गाउं है मल्द सोना जहां पर मैं यह व्लॉग बना रहा हूं और यहां पर देख रहे हैं अभी यहां पर बी रोड बन गई है अल्मोस्ट तो यह रोड तो अल्रेडी बनी हुई है तो हम जब आएंगे तो यहां से सिद्धा नीचे की तरफ हमारा गाउं है जहां पर आप हमारा घर अभी आपको दिखाऊंगा जहां मारा घर अभी कितना बना है क्या बना है और यह हमारी गाड़ी और इसी के साथ पापा लगे हुए अपने काम पर और यहां का मौसर निया की खुबसूर्ती कितनी जादा सुन्दर है जो लोग नहीं आए हैं वो भाफी चल रहा है और यहां देख रहे हैं कोई आवास कोई शोर नहीं कोई वाज उत्राखंड लगए तीयारा सा उत्राखंड और यहां पर मैं पर देखने की रोड अभी कितनी बनी है क्या बनी है तो इसलिए मैं विवरी उप लेकिया हुए गाड़ी पापा लगे हुए आपको चैनल अच्छा लगता है आप में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लोगों तक पहुंचाईए और इसके साथ जो लोग उत्राखन नहीं आए है वो उत्राखन आईए आपको मैं दिखाऊंगा अभी जहां पर हमारा भी गाउं है जहां हम दहते हैं वहां में आपको दिखाऊंगा कि कहां पर हम रहते हैं और कैसा हमारा वहां का नहीं जहन है तो आपको हमारा इसी व्लॉग पे भी 28 दिंकर चैनल चैनल है वो मैं कंप्लीट करूंगा हर दिन के व्लॉग के साथ और ये व्लॉग जो मेरे हैं वो आएंगे ड यहां पर आपको सब कुछ एटू जितनी भी फैसिलिटीज है वह आपको देखने को मिल जाएंगी क्योंकि पहले यहां पहले उपर से यहां से भी नहीं हम कहेंगे कि इस पार से काफी उपर हम चल के आते थे वहां से हम चलते हुए नीची की तरफ बॉक करते हुए आतरे समाल लेके तो आज फाइनली यहां की गवर्मेंट ने रोड का दिनक्षन करके हमने बहुत अच्छा किया कि अपनी गाड़ी लेके आप लोग नीचे जा सकते हैं अपने घर की तरफ आज कल आप देख रहे होंगे हर घर में रोड है यहां भी रोड है जहां-जहां लोगे घर हैं वहां-वहां रोड आ चुकी है अब रोड पे तो यह काफी अच्छी चीज है गवर्मेंट ने काफी चीज कर रही है लेकिन इसके पीछे एक कारण भी है कि लोग अपने घर पहुंचते थे लेट पहुचते थे रात को पहुचते थे लोग अपना ट्रेवल उसी तरीके से करते थे कि हम सुभे निकलेंगे और इसके अब दर्ढ़ी से पहुचेंगे शाम से पहले पहले लेकिन अब रोड आने के कारए हम रेपिन घड़ी जगह पहुंच जाते हैं कोई दिक्कत नी गाड़ें वालों कि तो कोई दिक्कत नी घचाए आपम से और आज जाते हैं आज भी लोग ऐसे दिखाए दे रही होगी नीचे से यह पुई रोड अभी बन गहीं ऑल्मूस के ओपर डामन लगना यह पत्तर लगना है तो रोड अल्मूस कम्प्रीट है तो यहां पर अभी धूब खिली हुई यह उतरा खंग में काफी और रात को बहुत ठंड है यहां पर तो आप जिस तरह देख रहे हैं मैंने अभी कपड़े पहन रखें तो एक निकर पहन रखा है मैंने और चपल तो हम जिसे पहले लोग ठंड तो लगती नहीं वासी इतनी क क्यूं कि जवान खूं है अब लोगों को ज़से लेकि लेकर completed में Şimdi मने क्या पें पेर जो है चीड़ के पेड़ में क्या ज्याज को दिखने होंगे अपने होति है अग में भुनने के बाद उसके निकलते है लिएक तरीके के कि ढरम खो खाते हैं ह। जो काफी मतलब प्रोट में मातरा नंब होताती है तो यहां के लोग अभी का मुझे पता नчи करते नहीं करते लेकिन काफी लोग यहां इन जीजों को ले के जाते हैं अलग अलग करते हैं जुछ जो दिजन नहीं है जो किसी घूमने आते हैं से फोटो किछने चले आते हैं। लेकिन वोगों चीज़ा के बार नहीं पता होगा । तो बहुंने आपको बता रहा हूं। जो पेश हैं अपने आप फूट के बीचह गिरते हैं। ठीक है। उसको हम मतलब धूप उसमें आग में थोड़ा भूनने के बाद उसको खाते हैं तो काफ़ ट्विस्ट्रों में बहुत खाए हैं यहां पे और यहां पे एक भी ऐसा पेड़ नहीं होगा कि आपको अलग तरीकी का पोई पेड़ दिखाए देंगे सारे ड्राइफूट्स पर नहीं जगहों पर ऐसा भी है जामर नहीं होते तो भी और यहां पर किया है यहां पर हवा ए-थांडी हवा है यहां पर तो इत्रा अच्छा तो जो लोग बसे हुए हैं तो मैं उनसे आशा करूँगा कि वो लोग आएं यहां की हवा लें हंडी हवा लें इंका घर है यहां वो अपना घर छोड़के कहीं बाहर बसे हुए हैं तो हम लोगों की तरह तो हम भी हां पर आते कर्शियन remains यड़िया अब घर में हआ गारी 높 Delhi आते हैं धर में क्या चल रहा है हम क्या खा रहे हैं और यहां पी काफी सारी चीजें अभी व्लॉग में आनी बाकी है तो मैं आपके बताऊंगा और आप देखेंगे मेरे नाइस व्लॉक के तो गाइज अभी यहाँ पे रोड आप देख रहे हैं पहले जब हम आई थे यहाँ पे कोई भी रोड ऐसी नहीं थी की मतलब इतनी पिसाफ क्योंकि यहाँ पे पहले यह पत्थर देख रहे होंगे सारे पत्थर मतलब पहाड से यह पहाड से तोड़ तोड़ कि हापेज भाल ठेहरा लगा रखा है ताकि यह जो पत्थर है यह ब रोड में बीचेंगे और इसके बात डामर होगा तो यह जो रास्ता है, यह रास्ता हमारे सीधा गाउं के तरफ ही जाता है, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे, इतने सारे जंगल था पहली एरिया, पूरा जंगल, अभी यहाँ से इन्होंने काट काट के पूरी रोड बनाई है, बहुत डिफिकल्ट काम है रोड बनाना बीपाड़ों में, तो उन्होंने काफी अच्छी तरीके से यहाँ पे रोड बना दी है, लेकिन नेक्स टाइम जब हम आएंगे, तो यहाँ पर आपको एक पूरी प्लेड रोड नजर आएगी, पहले हम यहीं से आते थे, इसी पहाड़ियों से नीचे से अपना समान लेके सुटकेस में भर भर के समान लेके आते हैं, तो अब हमारा इजी हो गया, अपना समान गाड़ी में लेके आ सकते हैं, तो यह काफी अच्छा कर दिया है, नोने हर गाउं में रोड पहुंचा दी, सौचालिय बना दी है, मैं भी रास्ते से आ रहा था, तो मैं भी जब रास् दुंचा अचे नोने हर जगह है, काफी अच्छा कर रखा है, तो यह इनिशेटिव लिया है। और गाउं में काफी अच्छा लिया है, और बहुंचा लगा ती कि नोग पहले नीचे जाते हैं, ते जंगर बना दी आ आज का वो टाइम हैं, जैसे इसे ताइम चर रहा है, वैसे दुनिया भी आगे बढ़ रही है तो इस चक्कर में हर जग़ा बनवाए रोगने अपनरो चरू के पीछे मह बहुत शॉलगा बिनको तो अभी हमारे हां भी अभी जो खर बंद रहा है पहले हम पर ट्रक नहीं आपाते थे आज हमारे हैं रहेड़ा सब समय लोड़िद क को शुक्राइब कर दो कि निऐ सब हुते। यहां पर लुड़ भी यह है वह करता था होगा, तुक्षी झाल है तो अब लुड़ी को बता होगा, यह के लुड़ा वे काम होग्या, लुड़ु, 최Suim तो नीचे इंचे जाओ के महाँ भी नेटवर्क यहाँ पे खाली मोस्ली जीयो चलता है और जीयो के बाद एटल थोड़ा उपर आता है तो जो लोग पहाड आते हैं वो अपने जीयो साथ जीयो को हमेशा साथ में रखें हैं ड्वेल्सिम तो आप देख रहे होंगे निचे द खाल रहे हैं रोड पर घर तक पहुच रहा है तो यह काफ़ी अच्छी चीज और पहले तो यह जाए हैं ओपर से लेकिन बहुत अंग अधर अग्सपीरियेंस था और आज का सब्सपीरियंस भी अलग है तो उस ताम क्या थे कि सब अलोग पहले फिट थे जिसे कहते हैं न स आज बहार जोने जाना है हम चलते थे दुपहर में और हम आराम से साता किन्टे के ट्राइकर पर निचा देए तो वह अलग एक्सपीरिंस था और आज का भी वह अलग एक्सपीरिंस था कि आज गाडियों से अपने वहां पहुंच रहे हैं बेनेफिट और हर जगह है बेनेफ जो कितना पहार कार दिया पूरा पहार कार दिया उन्होंने रोट ना नहीं गैने और jak के अ कि काम आज से दे और पकोई ये पत्थर वत्थर या सब उचाँ था आज ये पत्तर वत्थर अब देख रहे हैं अब इस पर रोट पर काम होगा पहले ही इतनी गंदी थी कि मतलब ते बड़ी गाड़िया ही आसकते हुआ क्ढ़ी तो रुक नहीं आसकते से हैं यहां पर आप भी साथ रि्लेट की चॉड़ी करेंगे और यहां पर आराम का तो आपको लगई थ Daar क्या अफ कर देख रहे होंगी सब कुछ है लेकिन हां लेकिन हावा में ठंड है अब थे दिक Also 18 एवर का गईर डिखा रहा होगा 18 इंदी से तो फिर तन्डी हो तो इस ंरीत मैंने अगर यही मैं मतलब बोलोगा कि जहां पर में गरम में रहता तो इस कपड़ों में तो पसी नहीं पसी हो जाता तो आपको मैं दिखाऊंगा भी यह है हमारे गाउं का नाम जिसा को दिखाया थे लास्ट व्लॉग में भी यह मलसोना जो हमारा है तन्यार यह इस तरफ है मलसोना कच्वाणी यह इसी साइट पड़ते हैं हमारे गाउं की साइट जहाँ पर मारा स्था हम जाएंगे अभी तो यही रास्ता है तो अभी चलते हैं महा की तरफ आपको दिखाऊंगा यहां क्या काम चल रहा है पाप उमी क्या कर रहे हैं तो तो मेरे चैनल को जिन अब बहुत चीज़ देखने को बनेंगी यहां पे पापा ने क्या काम कराया है घर पे पहारों पर घर बनाना किकना मुश्किल काम है जो हम सीटीज में घर बनाते हैं और सीटीज में घर बनाना मतलब वो तो ऐसा है कि आप बुक करो ले आओ लेकिन यहां पर कतलब 200-300 km चड पापा को नहीं पता यहां पर नेबस जुबना बहुत मुश्किल काम है तो इसलिए पापा को खुश रखते हैं और अच्छे से काम कर रहे हैं और यह कापी अच्छा भी घर बना दिया है यह सब आपा का डिजाइन है तो आपको इस चीज़े हमारे आने वारे व्लॉग प कैसे बात करते हैं मैं को इहां की लेंग्विज नहीं आती बट मैं समझ जाता हूं क्या बोल रहे हैं मैं बोलने बाता बट आपको मैं वह सब चीज़ों का एक एक्स्पियेंस कराऊंगा और इन चीज़ों को आगे लेके चलते हैं और तब तक के लिए में चैनल को सबसवी हुचए है एक लाग लाग स्क्राइबर करने भाईज एक लाग स्क्राबर जिल्द जिल्द ृटाईस हिंझे बीड़ों के में बीड़ों सित अबने ते लिए की अधियों स्क्राइब नें फोर्लॉब तक कि यह सामस्पिसे मेरे जैविज विजया का पी्रिए झाल झाल